आइए अब कोलाइड के दूसरे गुण को जानते हैं, कोलाइड विलयनों का रंग। यहाँ पर आपको एक चित्र दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक लाल कलर का है, एक पर्पल कलर का है, बैंगनी कलर का, और एक जो है वह गोल्डन दिख रहा है। यदि आपसे पूछा जाए कि इसमें से कौन सा गोल्ड का सॉल है, तो नेचुरली आप कहेंगे कि जो ये किनारे वाला है गोल्डन कलर का दिख रहा है, ये गोल्ड है। बाकी यहाँ पर आपको बता दें कि आपको जानकर ये आश्चर्य होगा कि बाकी के जो रेड कलर और पर्पल कलर के आपको सॉल्यूशन दिखाई दे रहे हैं, ये भी गोल्ड ही हैं, ये गोल्ड के कोलाइड विलयन हैं। यदि हम यहाँ पर अंतर इस बात का है कि इनके पार्टिकल साइज अलग-अलग हैं। यदि हम एक गोल्ड का सॉल लें, ये जिसमें कि इनके कणों की साइज़ मान लीजिए 100 नैनोमीटर के आसपास है, और यदि हम इसका और बारीक कोलाइड सॉल्यूशन बनाना शुरू करें तो जैसे जैसे कोलाइड कणों का आप देख रहे हैं यहाँ पर, जैसे जैसे कोलाइड कणों का आकार छोटा होता जाएगा, इनके रंग में भी परिवर्तन होता जाता है। जब कोलाइड कणों का आकार लगभग 100 नैनोमीटर या उससे अधिक है तो ये आपको गोल्डन दिखाई दे रहा है। जैसे जैसे इसका ये, ये 60 नैनोमीटर तक आने पे ये ब्लू कलर का दिखाई देगा, फिर ये पर्पल कलर का दिखाई देगा। 50 नैनोमीटर के आसपास ये लगभग ग्रीन कलर का दिखाई देता है, और जब गोल्ड के कोलाइडल कणों का आकार 20 नैनोमीटर हो जाता है तो यह आपको देख रहे हैं कि ये रेड कलर का दिखाई देता है। तो इस प्रकार देखिए, ये अलग-अलग का कलर के जो कोलाइडल विलयन हैं, ये गोल्ड के ही कोलाइडल विलयन हैं। इनमें अंतर सिर्फ इनके कोलाइडल कणों के आकार का में अंतर की वजह से होता है। यहाँ पर आपने बहुत कुछ ऐतिहासिक इमारतों में इस प्रकार की पेंटिंग देखी होगी। इसका यदि हम उदाहरण देखें तो जैसे कि आप देख रहे हैं, यहाँ पर आप देखेंगे कि जो पेंटिंग में अलग-अलग कलर दिखाई दे रहे हैं वो भी वास्तव में गोल्ड के ही कोलाइडल सॉल हैं, जिसमें इनके कणों का आकार जो है वह अलग-अलग होता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि अलग-अलग गोल्ड के पार्टिकल साइज अलग हो जाने पर इनका रंग भी अलग-अलग हो जाता है। आइए अब जानते हैं कि इन कोलाइड कणों के अलग-अलग रंग के पीछे कारण क्या है। कोलाइड कणों का रंग परिक्षिप्त कणों के द्वारा प्रकीर्णित प्रकाश के तरंग दैर्ध्य पर निर्भर करता है और किस प्रकार के प्रकाश के तरंग दैर्ध्य का प्रकीर्णन होगा यह निर्भर करता है कणों की साइज पर। प्रायः देखा गया है कि जो भी कोलाइडल कण होते हैं जो छोटे साइज के होते हैं, वे श्वेत प्रकाश की कम तरंग दैर्ध्य वाली प्रकाश की किरणों को अवशोषित करते हैं और अधिक तरंग दैर्ध्य वाली प्रकाश की किरणों का प्रकीर्णन करते हैं। उदाहरण के लिए यदि हम गोल्ड सॉल को लें तो इसके जो कण 20 नैनोमीटर साइज के होते हैं, काफ़ी छोटे होते हैं, वो आपके वायलेट, ब्लू, ग्रीन इन सारे कलर की जो तरंग दैर्ध्य होती हैं, जिनका तरंग दैर्ध्य का मान कम होता है, उनको अवशोषित कर लेते हैं और अधिक तरंग दैर्ध्य वाली प्रकाश की किरणों लाल रंग को ये प्रकीर्णित करते हैं। और इसीलिए जो नैनो साइज का यानी कि 20 नैनो मीटर साइज का जो कोलाइडल कण होता है, उसका जो कोलाइडल सॉल्यूशन है वह हमें लाल रंग का दिखाई देता है। इसके विपरीत जब कोलाइडल साइज 100 नैनोमीटर से अधिक बड़े साइज के होते हैं तो ये अधिक तरंग दैर्ध्य वाली विकिरणों को अवशोषित कर लेते हैं और अपेक्षाकृत कम तरंग दैर्ध्य वाली प्रकाश की किरणों को प्रकीर्णित करते हैं। और इसीलिए जो बड़े साइज के 100 नैनोमीटर से बड़े साइज के गोल्ड के सॉल होते हैं, जिसमें कोलाइड कणों का साइज 100 नैनोमीटर से अधिक होता है, वो रेड कलर की तरंग दैर्ध्य, जिसका तरंग दैर्ध्य अधिक होता है, उसको अवशोषित कर लेते हैं, जबकि येलो कलर की जो प्रकाश की किरणें हैं उनको वे प्रकीर्णित करते हैं और इसीलिए ये गोल्डन दिखाई देते हैं। तो इस तरह से हम देखें कि अलग-अलग कोलाइड सॉल्यूशन, एक ही पदार्थ के अलग-अलग कोलाइड सॉल्यूशन के द्वारा अलग-अलग रंग का प्रदर्शित होना, ये कणों की साइज पर निर्भर करता है। एक यहाँ पर बात और है कि कोलाइड कणों का जो रंग होता है वह प्रेक्षक देखने वाले के देखने के तरीके पर या देखने वाले की दिशा पर भी निर्भर करता है। उदाहरण के लिए यदि हम दो दूध का कोलाइड विलयन लें, दूध और पानी का मिक्स करके एक जब हम कोलाइड सॉल्यूशन लेते हैं और उस पर सीधी प्रकाश डालते हैं और प्रकाश की दिशा में, जिस दिशा में प्रकाश डाला जा रहा है उसी दिशा से, यानी कि पारगमित प्रकाश की दिशा से जब हम उस कोलॉइड सॉल्यूशन को देखते हैं तो वह हमें लाल रंग का दिखाई देता है। जबकि यदि हम उसे उसके अभिलंबवत दिशा से या फिर हम कहें कि परावर्तित प्रकाश की दिशा से हम उसको देखते हैं तो वही दूध का जो कोलाइड सॉल्यूशन है वह हमें नीले रंग का दिखाई देता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो कोलाइड विलयनों का रंग है वह दो बातों पर निर्भर करता है, एक कोलाइड कणों की साइज पर और दूसरा देखने वाले के, प्रेक्षक के देखने की दिशा पर निर्भर करता है, क्योंकि जो प्रकाश किरणों का प्रकीर्णन सभी दिशाओं में समान रूप से होता है। तो जब प्रकाश की किरणें एक दिशा से आ रही हैं तो सामने कुछ ट्रांसमिट हुई, उसके बाद कुछ किरणें जो होती हैं वो प्रकीर्णित होती हैं, है ना। तो किस प्रकार की तरंग दैर्घ्य प्रकाश की किरणों को वो किस दिशा से देख रहा है, इस आधार पर जो विलयन का कलर है वह भी भिन्न-भिन्न हमें दिखाई देता है। चलिए अब हम जानते हैं कोलाइड विलयनों के तीसरे गुण यानी कि मैकेनिकल प्रॉपर्टी, यांत्रिक गुण को, जिसके अंतर्गत हम, हम जानेंगे ब्राउनियन मोशन, ब्राउनी गति। जैसे कि हमने पहले देखा, जब हम आ, सिनेमा हॉल में आपने देखा होगा कि जो प्रकाश का पथ होता है उसमें आपको धूल और धुएँ के कण भी गति करते हुए दिखाई देते हैं और उनकी गति भी आपने देखी होगी, किसी भी दिशा में रैंडम मोशन वो करते रहते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर भी देख सकते हैं। ये धूल या धुएँ के कणों की जो गति है, जो विभिन्न दिशाओं में टेढ़ी मेढ़ी जिगजैग गति है, वही वास्तव में ब्राउनियन मोशन है। इसका सर्वप्रथम अध्ययन रॉबर्ट ब्राउन ने किया था और इसीलिए इसे ब्राउनियन मोशन के नाम से जाना जाता है। अब ब्राउनियन मोशन के पीछे कारण क्या है, क्यों ये ब्राउनियन मोशन होता है? इसके पीछे कारण है कि जो कोलाइडल सॉल्यूशन होता है उसमें दो प्रकार के कण हैं। एक तो है परिक्षेपित, परिक्षेपित प्रावस्था या परिक्षिप्त प्रावस्था, जिसके कणों का आकार अपेक्षाकृत बड़ा होता है, और दूसरे होते हैं परिक्षेपण माध्यम के कण, जिनके कणों का आकार छोटा होता है। तो यहाँ पर जो परिक्षेपण माध्यम के कण हैं वो परिक्षिप्त प्रावस्था के यानी कि जो कोलाइड पार्टिकल्स हैं उन पर असंतुलित असमान टक्कर उनसे करते रहते हैं और उनके असमान टक्करों की वजह से एक असंतुलित बल उत्पन्न होता है, जिसकी वजह से जो कोलाइड पार्टिकल्स होते हैं कभी किसी दिशा में और कभी किसी दिशा में गति करते रहते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर परिक्षेपण माध्यम के कणों के द्वारा जो कोलाइडल कणों पर असंतुलित बल लगते हैं उसकी वजह से कोलाइडल कणों में विभिन्न दिशा में टेढ़ी मेढ़ी गति दिखाई देती है, जिसे हम ब्राउनियन गति कहते हैं। यहाँ पर आप देखें कि जो ब्राउनियन गति होती है इसका प्रभाव क्या है। तो ब्राउनियन गति का प्रभाव की वजह से इनमें लगातार कोलाइडल कणों में एक विडोलन प्रभाव उत्पन्न होता है। ये लगातार गति करते रहते हैं और गति करने की वजह से ये आपस में मिल नहीं पाते, क्योंकि यदि गति नहीं करेंगे, ये एक जगह पर स्थिर हो जाएंगे, तो स्थिर होने के बाद ये आपस में जुड़कर नीचे सेटल डाउन हो सकते हैं, ये अवक्षेपित हो सकते हैं। और यदि ये अवक्षेपित हो जाते हैं तो हमारा कोलाइडल सिस्टम समाप्त हो जाता है। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि ब्राउनियन मोशन की वजह से जो कोलाइडल कण हैं लगातार गति करते हैं, इनमें लगातार गति होती रहती है, स्थिर नहीं हो पाते और इस तरह से कोलाइडल सॉल्यूशन के लिए जो स्थायित्व की होती है वह ब्राउनियन मोशन पर निर्भर करती है। यानी कि ब्राउनियन मोशन कोलाइडल विलयनों के स्थायित्व के लिए उत्तरदायी होता है। अब देखें कि जो ब्राउनियन मोशन है इसको प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं। तो ब्राउनियन मोशन किसी भी पार्टिकल साइज यानी कि कोलाइडल कणों की साइज की प्रकृति पर निर्भर नहीं करता। ये किसी भी प्रकार का धनावेशित हो, ऋणावेशित हो या किसी भी प्रकार का हो, उसकी प्रकृति पर निर्भर नहीं करता। लेकिन यह कणों की, पार्टिकल की साइज पर निर्भर करता है। नेचुरली यदि कोलाइडल कणों का आकार बड़ा होगा तो वो छोटे आकार के जो परिक्षेपण माध्यम के कण होंगे उनके द्वारा कम टक्करों का अनुभव करेंगे, कम बलों का कोलाइजन बलों का अध्ययन करेंगे, जिसकी वजह से उनकी गति कम होगी। तो और यदि कोलाइडल कणों का साइज काफ़ी छोटा होता है तो उनमें ज़्यादा बल का वो अनुभव करते हैं और उनकी गति ज़्यादा होती है, यानी कि उनमें ब्राउनियन मोशन ज़्यादा दिखाई देता है। दूसरा है जो कोलाइडल सॉल्यूशन है उसकी विस्कोसिटी, उसकी श्यानता कैसी है। अधिक श्यान यदि कोलाइडल सॉल्यूशन है तो वहाँ पर जो कोलाइडल कण है उनकी गति धीमी हो जाती है। तो श्यानता अधिक होने पर, विलयन की श्यानता ज़्यादा अधिक होने पर वहाँ पर ब्राउनियन मोशन में कमी आ जाती है। तो इस तरह से हम देखें कि कोलाइडल कणों का जो ये यांत्रिक गुण है ब्राउनियन मोशन, वो भी कोलाइडल सॉल्यूशन के, कोलाइडल सॉल के स्थायित्व के लिए उत्तरदायी होता है।